Can you give an example of someone जिसने निस्वार्थ भाव से काम करके अम, बहुत कुछ किया हो लाइफ?
भगवान बन गए लोग निस्वार्थ भाव से काम करके। गौतम Buddha, गौतम Buddha राजा थे, राजा के बेटे थे, राजकुमार थे, वो अपने घर से निकले, निस्वार्थ भाव से उन्होंने सबकी मदद करी। उस समय जब गौतम Buddha फेमस हो रहे थे, उनका रीज़न फेमस होने का ये था कि रिचुअलिज्म इतना फैल गया था, ब्राह्मणिज्म इतना फैल गया था कि लोगों को अब कष्ट होने लग गया था कि घर में कोई बेटा पैदा हुआ, बेटी पैदा हुई तो उसके लिए इतने सारे संस्कार, कितना पैसा, पंडित जी को बुला के ये पूजा कराओ, वो पूजा कराओ, इसी तरह से लाइफ के हर एक फेज़ के इंपॉर्टेंट इवेंट के लिए सो मैनी रिचुअल्स और उसके लिए मोटा मोटा पैसा। देवदासी सिस्टम चलता था उस टाइम पे, ठीक है, जिसमें लोग अपने घर की बेटियों को मंदिरों को दान कर देते थे। साउथ इंडिया में शायद आज भी, मुझे नहीं याद है, आज भी किसी टेम्पल में ये होता है, मैंने पढ़ा था, maybe I am wrong, but ये सिस्टम भी था और उन फीमेल्स को एज अ प्रोस्टिट्यूट ट्रीट किया जाता था। गौतम Buddha ने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी। तो ये थी उनकी पूरे समाज के लिए निस्वार्थ सेवा। यही काम जो जैनिज़्म में तीर्थंकर जो हमारे महावीर जैन, उन्होंने भी यही काम किया था, समाज को सुधारने का, जो इतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें बनाई गई उन्हें सिंपल रखने का। इसीलिए आप किस, किसी ऐसे व्यक्ति से बात करोगे जो Buddhism फॉलो करता है ना, वेरी प्रैक्टिकल, बहुत प्रैक्टिकल धर्म है ये।
हम्म।
Buddhism एंड जैनिज्म दोनों प्रैक्टिकलिटी पे काम करते हैं, आपको बाकी की शोशेबाजी में नहीं फंसाते हैं। That is why people are more inclined to Buddhism nowadays, कि वो सिंपल लगता है यार, समझ में आता है वो। तो Buddha ने किया तो Buddha तो भगवान बन गए थे निष्काम सेवा से।
आचार्य प्रशांत ने एक बहुत सुंदर चीज़ कही थी शो पर। उन्होंने कहा कि Buddhism is about the essence of the Vedas, कि जो वेदों में लिखा गया था उस, उसकी बेसिक लॉजिक Buddhism में पाई जाती है। और जैनिज्म को लेकर मैं मानता हूँ कि it is Hinduism on steroids. मतलब जो हमारा हमारे सबसे मुश्किल रूल्स दिए गए वो जैन्स फॉलो करते हैं।
हाँ, यस। और आप जब देखोगे ना इन दोनों धर्मों को क्लोजली, प्रैक्टिसेस वही हैं जो हमारे भी, इसलिए कई सारे बुद्धिस्ट हमारे हिंदू गॉड्स की भी पूजा करते हैं, कई सिख लोग हैं वो भी हिंदू गॉड्स की पूजा करते हैं। तो आप जो कह रहे हो ना कि है वही चीज़, उसके वेरिएंट है ये, जैसे वो लोकी सीजन टू में नहीं वेरिएंट होते हैं, ठीक है, इस हिसाब से ये वेरिएंट है कि चीज़ वही है तो फ्लेवर अलग है।
हम्म हम्म कजन्स, कजिन जिसे कहते हैं सिस्टर रिलीजन। बहुत सारे जैन फ्रेंड्स भी है मेरे, वो बेसिकली खुद को हिंदू ही मानते हैं जितना जितना मैंने उनसे बात की।
हाँ, उनकी फिलोसफी सेम है ना, उनकी कॉन्सेप्ट क्लियर हो। हम जितना जैन लोगों को समझते हैं कि ये लोग सनसेट से पहले खाना खा लेते हैं, ये लोग प्याज लहसुन नहीं खाते हैं, ठीक है, उसकी भी बहुत बड़ी फिलोसफी है, पूरी पूरी एक दर्शन शास्त्र है जैनिज़्म के ऊपर।
हम्म
जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हो तो जैनिज़्म फिलोसफी पढ़ाई जाती है आपको, Buddhism पढ़ाई जाती है। अब तो जैसे जब भगवान Buddha का महापरिनिर्वाण हुआ, यानी कि जब वो अर्थ को छोड़कर चले गए, तो कई सेक्ट बट गए, एक महायान बन गया, एक हीनयान बन गया, उनकी अलग अलग फिलोसफीज़ बन गई। तो अभी वो जो एक्चुअल में Buddha थे, गौतम Buddha थे, भगवान Buddha थे, उनकी जो टीचिंग है वो स्कैटर्ड हो गई, वो अलग अलग सेक्ट में बट गई है। तो पहले हिंदुइज्म, फिर Buddhism, उसके बाद इतनी सारी चीज़ें तो बहुत बढ़ गई है। और आप आ, बस एक ही चीज़ को मानिए, जो चीज़ सिंपल रहे, आपका फेथ स्ट्रांग रखे, आपका बिलीव स्ट्रांग रखे। जो चीज़ आपको परेशान कर रही है ना, वो धर्म नहीं है। धर्म कभी परेशान नहीं करता, धर्म आपको ईजी करता है आपकी लाइफ।
हम्म।
धर्म आपको फंसाता नहीं है, वो आपको एम्पावर करके आपको मोक्ष की तरफ ले जाता है।
हम्म।
आप हर एक धर्म का अगर वो कॉन्सेप्ट समझोगे तो एंड गोल क्या है इनका? मोक्ष। सब लोग मोक्ष की ही बातें कर रहे हैं कि मोक्ष मोक्ष मोक्ष, ठीक है। कोई किसी तरह से कर रहा है, कोई किसी तरह से कर रहा है, बस।
buddhism और जैनिज्म में भी ज्योतिष विद्या होती है?
ज्योतिष विद्या मेरा जितना अनुभव रहा है कि मानते सब हैं, not even buddhism और जैनिज़्म की बात नहीं है। सिखिज़्म में तो मना किया जाता है, ये सब कुछ नहीं होता। इवन सिखिज़्म में कहा जाता है जो हमारे गुरुजी हैं वही हैं, ठीक है, बट वो भी मानते हैं। इवन कई क्लाइंट्स मेरे मुस्लिम भी आते हैं, इस्लाम वाले धर्म के भी आते हैं, वो भी मानते हैं। तो ये सब्जेक्ट है ना, इसको धर्म से नहीं बांटना चाहिए हमें। हो क्या रहा है, गलती कहाँ हो रही है? रेमेडीज़, रेमेडीज़ में जो हम ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते हैं या हम हिंदू हिंदू कल्चर से बिलोंग करते हैं, तो हम रेमेडीज़ बोलते हैं मंत्रों की, भगवान की पूजा की, ठीक है, और नग पहनने की।
हाँ।
तो ये जैसे इस्लाम में नग पहनने का कॉन्सेप्ट नहीं है, वो नहीं, अंगूठियों में कुछ नहीं पहनते, ठीक है, वो सिर्फ कानी उंगली में कुछ पहन सकते हैं, गोल्ड, अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो। अदरवाइज़ वो गोल्ड भी नहीं पहनते, वो सिल्वर ही पहन सकते हैं। तो बट आप उनको ऐसा बोलोगे पुखराज पहनो, नीलम पहनो, तो वो उनके बिलीफ सिस्टम से अलग होगा। तो ये रेमेडीज़ प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं। और लाल किताब इसमें बहुत ब्यूटीफुल काम करती है, उसकी रेमेडीज़ ऐसी है कि कोई भी कर सकता है, उसमें रिलीजन है ही नहीं, कोई भी भगवान का ये वो नहीं है। बट क्योंकि यूजुअली हिंदुइज्म में ज़्यादा astrologer है, तो अपनी प्रैक्टिसेस, अपनी रेमेडीज़ ज़्यादा बताते हैं आगे।
या फिरोजा पहन सकते हैं।
<laughs>
<laughs>
Oh my God. Oh, Firoza is a very good gem stone. Crystals पे तो पूरा एक पॉडकास्ट करेंगे हम लोग, क्रिस्टल और यंत्रास पे, ठीक है। सो फिरोजा के बारे में एक बात बोली जाती है कि ये टूट जाता है जब आपके पास नेगेटिव एनर्जी आती है। और ऐसे ही स्टोन है हकीक, ठीक है, वो भी ऐसा ही होता है, वो ब्रेक हो जाता है। और रुद्राक्ष भी जो आप पहनते हो ना, जब too much of negative energy हो जाती है, आपका रुद्राक्ष ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है। तो ये सब बोला जाता है। कुछ आ रहा मन में?
क्या हकीक, क्या कलर,
<laughs> हकीक, उसे हकीक यूजुअली इस्लाम धर्म जो फॉलो करते हैं बहुत यूज़ करते हैं।
कलर क्या होता है?
ब्लैक, ठीक है। हकीक वैसे कई कलर का होता है, सफ़ेद, हरा, लाल, पर मोस्टली पॉपुलर ब्लैक है, ठीक है।
Black tourmaline.
नहीं, वो अलग चीज़ है, हकीक अलग चीज़ है।
Okay
हक उसमें थोड़ी वाइट लाइंस भी होती हैं। Black tourmaline overall black होता है।
okay okay okay
ब्लैक टर्मलिन अपने वॉशरूम में रखना चाहिए लोगों को, हाँ, क्योंकि टॉयलेट किसी भी डायरेक्शन में अच्छा नहीं होता, एक्सेप्ट साउथ साउथ वेस्ट, ठीक है।
है।
सो, क्योंकि जब आप पुराना अगर याद रखोगे तो लोगों के घरों में नहीं होता था टॉयलेट, वो घर के बाहर बनता था। ओके, सो ये तो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है ना, टॉयलेट घर के अंदर बनाना। सो, वास्तु इसको कभी फेवर करता ही नहीं था। लेकिन अब क्या करें, ज़रूरत है, वक्त की डिमांड है, तो लोग घर में टॉयलेट बना ही लेते हैं।
अब वो किस डायरेक्शन में टॉयलेट आ गया तो गड़बड़ पैदा कर सकता है, पॉसिबिलिटी है। तो यूजुअली कहा जाता है कि यहाँ पर आपको एक ऐसा क्रिस्टल रखना चाहिए जो कि एनर्जीज़ को ऑब्जर्व करता है, जो कि ब्लैक टर्मलिन जिसका नाम आपने लिया वो करता है।
वाह। ओके, ये अगर ये वाले टॉपिक को खोले ना और पाँच घंटे ऐड कर।
हम्म, क्रिस्टल में तो 200 से ज़्यादा क्रिस्टल हैं, ठीक है, और 9 रत्न हैं हमारे।
जी। हाँ जी।
कौन किसके साथ पहन सकते हैं, कौन किस लिए पहनना चाहिए, लोगों को अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। ये इवन रुद्राक्ष के लिए भी अवेयरनेस नहीं है। रुद्राक्ष के कवच कौन पहनने चाहिए, किस राशि का रुद्राक्ष, प्लैनेट्स का कौन सा रुद्राक्ष होता है, तो इस बारे में एक पॉडकास्ट पूरा 2 घंटे के 2.5 घंटे का हो सकता है सिर्फ रुद्राक्ष के ऊपर। करेंगे करेंगे जब भगवान शिव चाहेंगे।
वाह।